दोस्तो मैंने अपने चनल पर एक पोल्ड डाला था, जिसमें मैंने लिखा था कि क्या मैं अपने चनल पर HTML पर वीडियो बनाऊं? YES यार NO? तो मुझे 80% उसमें वोट आया कि आप YES इस पर वीडियो बनाईएं तो finally इस वीडियो में हम आप लोग को HTML का वीडियो लेकर के आये हैं और HTML के बाड़े में बताएंगे कि basic सबसे पहले हम आप लोग के सामने बात करेंगे कि HTML क्या होता है, HTML programming language है या नहीं है, HTML किसके दवारा डेवलप किया गया था और साथ ही साथ ही HTML के क्या features होते हैं, तो साड़ी जनकड़ी आज की इस वीडियो में देने वाले हैं और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, तो प्लीज हमारे चैनल को subscribe कीजिए क्योंकि मैं इसी तरीके का वीडियो आप लोग के लिए हमेशा बनाता रहता हूँ तो चलिए दोस्तों वीडियो को सुरू करते हैं सबसे पहले दोस्तों हम बात कर लेते हैं कि HTML क्या होता है और HTML में क्या features होते हैं, और HTML क्यों programming language नहीं है यह भी हम इस वीडियो में बताएंगे और आगे की tutorials में हम आप लोग को HTML में किस तरीके से वेब पेज क्रियेट करते हैं, किस तरीके से टैग यूज करते हैं साड़ी जनकाड़ी आगे आने वाले वीडियो में आप लोग को मिलेगा तो यह मेरा फर्स्ट वीडियो है HTML पे तो प्लीज हमारे चनल को सब्सक्राइब करके रखिए हम जब भी वीडियो अप्लोट करेंगे तो इसका नोटिफिकेसन आपको मिल जागा तो सबसे पहले में इसमें हम बैसिक बात करेंगे कि HTML क्या होता है तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टाट करता है सबसे पहले what is HTML HTML stands for Hypertext Markup Language It is not a programming language, it is a markup language It is used to develop web page created by Team Burnerly तो दोस्तों HTML का full form Hypertext Markup Language होता है और HTML programming language नहीं है यह एक markup language है और यह Team Burnerly के द्वारा डेवलब किया गया था इसका यूज वेब पेज करने में, वेब पेज डिजाइन करने में किया जाता है साथी साथी यहाँ पर Hypertext का क्या मतलब होता है वो भी हम आप लोग को बता दते है Hypertext यह text which contents link to other text एक text से दूसरे text को link करने के लिए हम Hypertext का यूज करता है Markup Language क्या होता है Markup Language refers to the way tag are used to the page layout and elements within the page Markup Language use create a structure तो जो आप एक structure देखते हैं एक design देखते हैं आप वेब पेज पे तो Markup Language से डिजाइन किया जाता है जैसे कि उसमें एक header tag होता है body होता है तो जिस भी content को आप लिखने के बाद उस tag के अंदर आप उस content को लिख दीजिए तो उस जो content है वो tag को refer कर देता है तो फाइनली Markup Language का मतलब होता है कि जो भी आप content लिखते हैं उस tag को refer करता है जिस tag में आपने content को लिखा है तो चलिए आगे Why HTML is not a programming language HTML programming language नहीं है क्यों तो चलिए हम बताते है Because HTML contains no programming logic It can't evaluate expression Do any math Here you can't write function HTML can't take input produce output जैसा कि दोस्तों आपने अगर C language या फिर कोई other language programming language पढ़ा होगा तो उसमें जो होता है कि आप कोई भी data input करते हैं और उसका output हमें मिल जाता है लेकिन ऐसा यहाँ पर HTML पर नहीं होता है कोई भी input और output यहाँ देने के लिए यहाँ expression add करने के लिए logic programming यहाँ पर आप यूज नहीं कर सकते हैं तो इसलिए हम कर सकते हैं कि यह एक programming language नहीं है यह एक markup language है तो इसके क्या features हैं वो भी बात कर लेते हैं features of HTML it is very easy and simple यह बहुत ही आसान और simple है आप इसे कोई भी write कर सकता है थोड़ सा आप मेहनत कीजेगा आप बड़ी आसान ही से HTML language को सिख सकते हैं second है it is a markup language यह एक markup language है third point it is platform independent तो दोस्तों आप इसे इस language को किसी भी platform पे run करवा सकते हैं जैसे windows, xp, mac, windows 7, windows 10 तो independent है आप कहीं पे भी इसे run करवा सकते हैं fourth point है different device access तो इसे कोई भी device access कर सकता है जैसे कि आप इसे अपने phone में भी आप इसे access कर सकते हैं किसी device में आप इसको access कर सकते हैं यह सारे browser को support करता है फिर point जो है add multimedia तो यहाँ पर दोस्तों आपको facility मिल जाता है तो आप graphics, video, audio, photo, image आप link भी यहाँ पे add कर सकते हैं जैसे कि आपको programming में इस तरीके का कोई भी नहीं मिलता है facility जहाँ पे आप audio, video और वहाँ पे भी मिलता है लेकिन यहाँ पे एक user friendly जो होता है वो यहाँ पे आपको involvement मिलता इस जो point है इस पे इस फेसलिटी टू add link on webpage तो जैसा कि हमने भी बता दिया था कि आप यहाँ पे वेब पेज पे अपने link को add कर सकते हैं जैसे कि Facebook हो गया, WhatsApp, Google, YouTube कुछ भी यहाँ पे आप link वेब पेज पे अपना add कर सकते हैं तो I hope दोस्तों इस वीडियो में आप लोग सीख गय होंगे कि HTML क्या होता है, क्या features है और यह programming language क्यों नहीं है साथ ही साथ मैंने बताया कि किसके द्वारा develop किया गया था तो आगे आने वाले वीडियो में हम आप लोग को बताएंगे live practical कि किस तरीके से web page का जो header tag होता है title होता है, उसका contents की तरीके से type करते हैं h1 क्या होता है, h2 tag क्या होता है, a light tag क्या होता है menu tag कैसे create करते हैं, input box कैसे create कर सकते हैं option button कैसे create करते हैं साथी जनकाड़ी आज आप लोग को साथी जनकाड़ी आगे आने वाले वीडियो में हम आप लोग को देने वाले हैं तो मेरे चनल को subscribe करके रखिए और अगर वीडियो पसंद है दोस्तों तो प्लीज हमारे वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा थैंक्यू सो मच